हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे GT versus DC dream 11 prediction के बारे में, यानी गुजरात टाइटंस और दिल्ली कैपिटल्स का मैच है। दो इंटरेस्टिंग टीम्स ये मैच खेलने वाली है, टक्कर का मुकाबला होगा गुजरात के स्टेडियम अहमदाबाद से। लेकिन सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पे लास्ट ईयर की ड्रीम टीम्स देखेंगे और डिस्कस करेंगे पिछले साल जो मैचेस हुए थे उसमें कैसी कहानी रही थी। तो दो मैच लास्ट ईयर खेले गए थे दोस्तों, काफी फर्क था दोनों टीम्स में, क्योंकि अगर आप देखोगे ना यहाँ पे लास्ट टाइम मोहम्मद शमी, हार्दिक पांड्या गुजरात में थे, अल्जारी जोसेफ गुजरात में थे, सरफराज मिचेल मार्श जो थे वो आपको देखने को मिले थे दिल्ली टीम में। तो ये ड्रीम टीम्स में प्लेयर आए थे, आपने इनको इग्नोर करना है। पहला हेड टू हेड में क्या हुआ था भाई, पहले हेड टू हेड में शमी और हार्दिक ही चले थे, जो आज की डेट में गुजरात में ही नहीं है। तो ये दोनों तो अब है ही नहीं गुजरात की टीम में, तो इनको आप नहीं देखोगे। अभिनव मनोहर टीम में आए थे, ध्यान रखना, अभिनव मनोहर ने काम कर दिया था, चलो बढ़िया है। अक्षर पटेल टीम में आए थे और बॉलिंग गलोर कॉम्बिनेशन चला था। नोटिस करोगे तो कैप्टन भी एक बॉलर बने थे, भले ही मोहम्मद शमी अब नहीं है। और यहाँ पे खलील अहमद, ईशांत शर्मा, राशिद, कुलदीप, मोहित शर्मा आए थे, अच्छे खासे बॉलर आए थे। आप यहाँ पे ध्यान दे सकते हो ईशांत शर्मा भी आए थे, जिनका सिलेक्शन बहुत कम है। तो ये बॉलिंग और कॉम्बिनेशन उस मैच में आपको विन करता दिखा था। सिर्फ एक बैटर एक विकेट कीपर ड्रीम टीम में आए थे। जो अगला मैच था उसमें कहानी थोड़ी बदली थी, बने तब भी एक बॉलर कैप्टन थे ड्रीम टीम के राशिद खान, और वाइस कैप्टन मोहम्मद शमी बने थे, जो कि इस मैच में नहीं खेलेंगे, ना कि आपको जोसेफ खेलते दिखेंगे। बाकी मिचेल मार्श भी अब आपको पता है नहीं खेलने वाले, बल्लेबाज आए थे या सुदर्शन, मिलर, वार्नर, और सरफराज खान भी नहीं है। अभिषेक पोरेल देखते हैं खेलते हैं कि नहीं। नोटिस करोगे तो शुभमन गिल यहाँ भी नहीं है, शुभमन गिल यहाँ भी नहीं है, जबकि वो सबके आज के मैच में कैप्टन है। तो शुभमन गिल आपको दोनों ड्रीम टीम्स में नहीं देखने को मिले थे। ये बहुत बड़ा रिस्क का अवसर है, अपॉर्चुनिटी अगर आप लेना चाहें तो। बाकी मैं तो देखो शुभमन गिल को कैप्टन भी किया हूँ ग्रैंड लीग में, लेकिन जो रिस्क पिछले साल वर्क करी थी वो मैंने आपको दिखाया, इस साल करेगी कि नहीं हम बात करेंगे। खलील अहमद क्या कर सकते हैं शुभमन गिल के आगे, सारी डिटेल में, कोई टेंशन नहीं है। लेकिन सबसे पहले दोस्तों आप मेरी ये विनिंग देख रहे हो, ये अच्छी खासी विनिंग है, लेकिन आपको ये विनिंग देख के सब्सक्राइब नहीं करना। आपने ये समझना है भाई कि ग्रैंड लीग के लिए लॉजिक और स्किल सबसे ज्यादा जरूरी है, जो मैं आपको वीडियो में प्रोवाइड करता हूँ। बाकी थोड़ा सा लक सबको अपना चाहिए होता है, वो आपका अपना है, मेरा अपना है, देखते हैं किसका काम आता है। लेकिन उम्मीद करूंगा हम लोग ग्रैंड लीग्स में अच्छी रैंक्स लेके आए। और यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है मेरा टेलीग्राम चैनल, जिसमें आपको अच्छे खासे लोग जुड़ते दिख चुके हैं, 5,25,000 लोग जुड़ चुके हैं। नोटिस करोगे तो बल्लेबाजी क्रम, ऑडियोज और गेम चेंजर, ये जो मेरे वॉइस मैसेजेस हैं बड़े ही इंपॉर्टेंट होते हैं। और कल भी हमने बहुत बढ़िया विनिंग करी राजस्थान के मैच में, बहुत अच्छी विनिंग करी, जो सारी बातें करी थी जॉस बटलर चले, I think सारी बोल्ड प्रेडिक्शंस भी वर्क करी एक अश्विन को छोड़ के। सामने के ऑफ स्पिनर तो काम आ ही गए थे ना, अश्विन नहीं आए, सामने वाले ऑफ स्पिनर तो काम आ गए, ठीक है। तो सारी बातें हमने काम, जो नारायण थे हमारे कैप्टन ऑफ स्पिनर भी तो हैं, सारी बातें वो हुई। बस एक अश्विन का मैं बता रहा हूँ खुद ही, क्योंकि मैंने बोला था अश्विन भी काम कर सकते हैं, बस वो एक प्रेडिक्शन सही नहीं हुई। बाकी A to Z prediction check कर लो, कल के मैच में एकदम सही है। और हमारी टीम भी एकदम सॉलिड गई थी, क्योंकि टीम में तो हम अश्विन को लेके नहीं गए थे। हालांकि मैं कभी नहीं कहता मेरी टीम कॉपी करो, लेकिन अगर किसी ने करी तो वो जीता ही होगा। बट अगेन टीम कॉपी करने से ज्यादा खुद पर विश्वास करना है।
अब यूट्यूब पे आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, या आपको दिख रहा है सब्सक्राइब बटन, जल्दी से सब्सक्राइब करके घंटी दबा दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए दोस्तों। यहाँ पे दोस्तों आपको देखने को मिल रही है गुजरात की टीम। मेरे को एक बड़ी दिक्कत है, जैसे कल मैंने कहा था राजस्थान की टीम में अश्विन आएंगे या बटलर आएंगे, दोनों इंपॉर्टेंट होंगे, लेकिन वैसा ही अब गुजरात की टीम में, अब यार इनकी टीम में ओमरजाई, डेविड मिलर, रिद्धिमान साहा, ये तीन बड़े खिलाड़ी बाहर हैं, कभी भी टीम में वापसी कर सकते हैं। पिछला मैच इन्होंने काफी पहले खेला था, उसके बाद से अगर कोई रिकवर हो गया है तो टीम में आ सकता है। लास्ट मैच के हिसाब से ऐसी टीम खेली थी, ये भी टीम के हिसाब से मैंने अपनी बनाई है टीम्स, यानी मेरी टीम में आपको मिलर नहीं देखने को मिलेंगे, अगर आते हैं आपको ध्यान रखना है अपनी टीम में अकॉर्डिंगली चेंजेस करने हैं, क्योंकि मैं कॉन्सेप्ट सिखाने आता हूँ। रिद्धिमान साहा आएंगे तो रिद्धिमान साहा ओपनिंग करेंगे, फिर रिद्धिमान साहा ओपनिंग करते दिख जाएंगे आपको, साई सुदर्शन वन डाउन जाते दिख जाएंगे। तो ये सब चेंजेस आपको उस केस में करने होंगे। दिल्ली की टीम कुछ ऐसी ही दिख रही है, लास्ट मैच में ये जीते हैं, शाई होप भी खिलाए थे, जेक फ्रेजर मैगर्क भी, तो उम्मीद यही करी जा रही है कि कुछ ऐसी टीम खेल सकती है। हालांकि गुजरात के वेन्यू पे स्विंग अच्छी चलती है, तो खलील के साथ अगर पार्टनर करवाना चाहें तो करवा सकते हैं किसी तेज गेंदबाज जैसे झाई रिचर्डसन को, वो इंटरेस्टिंग रहेगा दिल्ली क्या करती है। आज के सीवीसी बेस्ट देखो, शुभमन गिल काफी लोगों के स्मॉल लीग में भी कैप्टन रहेंगे, साई सुदर्शन जो कि इनके साथ ओपनिंग पे उतर रहे हैं, हालांकि बहुत ही बड़े 50 वाले नॉक्स नहीं है, लेकिन 30 हर मैच में क्रॉस किया है। राशिद खान जो कि स्पिन प्लस बल्लेबाजी से काम करते हैं, वार्नर और अक्षर पटेल जो मैं कहूंगा दिल्ली के सबसे दो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। अगर आप ग्रैंड लीग के डिफरेंशियल्स देखो, देखो जो गुजरात के बॉलर्स है बहुत अच्छे डिफरेंशियल हैं। आपने देखा पहले भी बॉलिंग गलोर कॉम्बिनेशन जिसमें ज्यादा से ज्यादा बॉलर थे, वैसी ड्रीम ड्रीम टीम बनी last year. Noor Ahmad, Umesh Yadav, Spencer Johnson, ये तीन आपको बॉलर्स देखने को मिल रहे हैं जिनका सिलेक्शन थोड़ा कम रहेगा। और उमेश यादव ने पास्ट में दोनों वार्नर और पृथ्वी शॉ को मैचअप कल देखे थे हमने, तंग किया। अगर आपने नहीं देखे मैचअप आप पिछली वीडियो मेरी जरूर देखें। ट्रिस्टन स्टब्स जो कि बल्ले से काफी अच्छा कर रहे हैं, राशिद के सामने भी मैचअप अच्छे हैं, नूर के सामने भी। मैथ्यू वेड जो कि विकेट कीपर है, कैचिंग भी कर सकते हैं, रन स्कोरिंग भी, लास्ट मैच फ्लॉप हुए थे लेकिन। और ईशांत शर्मा इस ग्राउंड पे गुजरात पे आपने देखा इनकी लास्ट टाइम भी विकेट थी, और मोहम्मद शमी टेस्ट मैच लेंथ डालते थे या आउट करते थे, ईशांत शर्मा भी वो बखूबी टेस्ट मैच लेंथ डाल सकते हैं, यानी टेस्ट मैच वाली लेंथ डालो, यहाँ पे अर्ली स्विंग आपको मिलती है, वो रहेगी दो तीन ओवर ही, तो देखते हैं कैसे दिल्ली इनको यूटिलाइज करता है। अब रिद्धिमान साहा, अजमतुल्लाह उमरजाई, डेविड मिलर, यदि कोई खेलता है डायरेक्ट आप अपनी टीम्स में ले सकते हो, इवन स्मॉल लीग में भी। इनफैक्ट अगर उमरजाई खेलेंगे मैं रखूंगा ही, साहा पे भी सोच विचार करना पड़ेगा क्योंकि ओपनर और विकेट कीपर है, मल्टी पॉइंट्स आपको दे सकते हैं। अब आज की हम करते हैं बोल्ड प्रेडिक्शन। कल भी बहुत अच्छी गई, परसों भी बहुत अच्छी गई थी, तो आज जो हमारी बोल्ड प्रेडिक्शन है उसमें साई सुदर्शन और शुभमन गिल किसी एक से अच्छी स्कोरिंग मांगी है, any one to score big. अगर ये दोनों जल्दी फ्लॉप हो गए लेकिन, तो मुझे लगता है गुजरात को दिक्कत आने वाली है। बॉलिंग और कॉम्बिनेशन मुझे लगता है आज अच्छे रहेंगे, आप ज्यादा से ज्यादा चार से पांच बॉलर रख के चल सकते हो आज अपनी टीम्स में।
स्पिनर्स मेरे हिसाब से जेक फ्रेजर मैगर्क को और पृथ्वी शॉ को प्रॉब्लम दे सकते हैं। हो सकता है वो स्टार्ट अच्छी कर जाए पावर प्ले में दोनों, जेक फ्रेजर और शॉ, लेकिन स्पिनर्स मेरे हिसाब से उनको तंग करेंगे। अजमतुल्लाह उमरजाई अगर खेले अच्छे डिफरेंशियल सीवीसी रहेंगे और शायद स्पिनर को फेस करने के लिए इस मैच में शाई होप को प्रमोट किया जा सकता है। शाई होप पिछले मैच में काफी नीचे आए थे, शायद से आज उनको ज्यादा आगे भेजा जा सकता है ताकि वो राशिद और नूर अहमद को संभाल सके। ठीक है, अब यहाँ पे हम देख रहे हैं ग्रैंड कॉम्बिनेशन, अपने यहाँ पे ध्यान से समझना। तो दोस्तों सबसे पहला कॉम्बिनेशन गुजरात के फेवर में हम देखने वाले हैं। सिंपल आपको कॉम्बिनेशन दिखाया ओपनर चेज, दोनों ही ओपनर शुभमन गिल और साई सुदर्शन को सीवीसी कर दिया। जितना टारगेट है मैं ओपनर्स के थ्रू चेज मांग रहा हूं। अगर मैं चाह रहा हूं गुजरात के ओपनर्स ही आउट ना हो तो दिल्ली का कोई बॉलर मेरी टीम में जरूरी नहीं है, लेकिन मेरे को क्योंकि एक ऑलराउंडर जरूर पिक करना था तो मैंने यहाँ पे क्या किया, अक्षर पटेल को पिक कर लिया, क्योंकि एक ऑलराउंडर के बिना तो हमारी टीम बनती ही ना। और वो बॉलिंग तो करते हैं लेकिन आपको पता है बल्लेबाजी भी कर लेते हैं। गुजरात के मैंने चार बॉलर रखे हैं, आपको पांच रखने हैं तो उमेश को भी आप डाल सकते हो, फिर ओपनर प्लस फाइव बन जाएगा। मैं एक्स्ट्रा दिल्ली बैटर्स के लिए गया हूँ क्योंकि मान लो इन सबको एक एक विकेट मिल जाए और उमेश को नहीं मिलती तो मेरे पास ओपनर्स तो दोनों है सारे टारगेट चेस करने वाले। दिल्ली का मुझे कोई बैटर ही चाहिए होगा एक्स्ट्रा, वही मैंने यहाँ पे रखा है। स्टब्स, शॉ, वार्नर और ऋषभ पंत को यहाँ पे टीम में रखा है। अगर आपको टॉप थ्री चेस बनाना है आप इसमें मैथ्यू वेड को डाल सकते हो ऋषभ पंत की जगह, तो आपका टॉप थ्री चेस बन जाएगा, या मैथ्यू वेड को डाल सकते हो एनी ऑफ द बॉलर्स की जगह भी। ठीक है, सिंपल ओपनर चेस था। अगर गुजरात से आपको लगता है सारा टारगेट दोनों ओपनर चेस कर सकते हैं। Then opener plus death bowler, अभी भी चेज वैसे ही हो रहा है आसानी से। इस पे मैंने बस ये किया कि यार एक आधी विकेट तो खो ही रही है गुजरात, तभी मैथ्यू वेड की बल्लेबाजी आएगी। लेकिन इंटरेस्टिंग क्या है, इसमें मैंने डेथ बॉलर को कैप्टनसी कर दी। डेथ बॉलर वो होता है जो एंड में आता है। अब देखो मोहम्मद शमी तो नहीं है, लास्ट ड्रीम टीम्स में एक में वो कैप्टन बने, एक में वाइस कैप्टन, और जिसमें वो वाइस कैप्टन बने थे उसमें राशिद ही कैप्टन थे, कोई ना कोई बॉलर ही चमका गुजरात का। तो यहाँ क्यों ना डेथ बॉलर मोहित शर्मा पे ट्राई कर लिया जाए, क्योंकि दिल्ली की टीम टॉप ऑर्डर हैवी है, एंड में आके विकेट दे सकती है डेथ में, और इसीलिए मैंने वाइस कैप्टनसी शुभमन गिल को करी है। अगर गुजरात की बॉलिंग बढ़िया रहती है, चेजिंग में आसानी हो सकती है, टॉप थ्री के थ्रू गिल सुदर्शन वेड के थ्रू चेज हो सकता है। एक आधी विकेट जाए भी अगर सुदर्शन वगैरह की तो अक्षर पटेल करे तो बेहतर रहेगा। वैसे ये कम चांस होता है left arm spinner versus Sai Sudharsan, but क्योंकि अक्सर मुझे बैटिंग भी देते हैं इसलिए मैंने उनको प्रेफरेंस दी है। अब नोटिस करना एक चीज दोस्तों, ये जो मैं कॉम्बिनेशंस आपको बता रहा हूँ, ठीक है, ये आपको तब यूज करने हैं अगर यहाँ पे आपको चेजिंग करते दिखे गुजरात टाइटंस की टीम। अब ऐसा हो अगर गुजरात की पहले बल्लेबाजी है तो अकॉर्डिंगली प्लीज चेंज कर लेना, क्योंकि बहुत लोग यही टीम्स लगा के इधर उधर करके एक आधा प्लेयर उल्टा सीधा काम कर देंगे। गुजरात अगर बाद में बल्लेबाजी करे फिर ऐसे कॉम्बिनेशन आपके लिए काम ज्यादा आएंगे। अब ये है अफगान जलेबी, इसमें क्या है ना, मैंने मिक्स कॉम्बिनेशन रखा है, दोनों टीम्स के प्लेयर रखे हैं, ऑफकोर्स ज्यादा गुजरात के दिखेंगे। अगेन बॉलिंग गलोर कॉम्बिनेशन टाइप है, ज्यादा बॉलर रखे हैं, एक में तो छह बॉलर भी है, एग्जैक्ट बॉलिंग गलोर भी दिखाऊंगा आगे, बट यहाँ पे राशिद को कैप्टनसी दी, वाइस कैप्टनसी नूर को। नोटिस करोगे तो भाई इसमें मिडल ऑर्डर रखा ही नहीं दिल्ली का, क्योंकि ये दोनों मिडल में बॉलिंग करते हैं। मैंने ओपनर रखे हैं, पांच ओवर पहले जो है ना पेसर डालेंगे वो गुजरात के, तब तक दोनों अगर 20 भी मार जाए, मतलब डिसेंट रन मार जाए, 20-25 लगा दे दोनों, 30 भी लगा दे, अगर मान लो पावर प्ले निकल गया, शॉ और वार्नर ने डिसेंट स्कोरिंग करी है, उसके बाद विकेटें जाने लगे तो दोनों स्पिनर्स गेम में आ सकते हैं। स्पेंसर जॉनसन इस केस में मैंने डेथ बॉलिंग के लिए रखे हैं, हालांकि दो ओवर ये डेथ में डालते हैं, दो ओवर स्टार्ट में, लेकिन स्टार्ट में मैं विकेट नहीं चाह रहा क्योंकि वार्नर शॉ से मुझे रन चाहिए। तो होपफुली ये बाद वाले स्पेल में जो सेकंड स्पेल होता है इनका, उसमें आके आउट करे, अदरवाइज आप जॉनसन की जगह किसी और को ट्राई कर सकते हो। लेट से आपको ऋषभ पंत को करना है, लेट से आपको यार एक लोअर ऑर्डर बैटर और करना है, लेट से स्टब्स को करना है, तो आप स्टब्स को ले रहे हो ना, तो फिर स्पेंसर जॉनसन की जगह पे ले सकते हो। ये हमने कुछ गुजरात के फेवर में टीम्स देखी थी। अब मैं आपको दिखा रहा हूँ प्रॉपर बॉलिंग गैलोर, जिसमें मैंने दिल्ली को फेवर भी किया है। दिल्ली के लीड स्पिनर जो कि बैट भी करते हैं अक्षर पटेल, उनको कैप्टनसी दी, वाइस कैप्टनसी दिल्ली के डेथ बॉलर को। ये पता है किस केस में ज्यादा यूजेबल है, अगर दिल्ली बॉल फर्स्ट करे, ठीक है, अगर दिल्ली बॉल फर्स्ट कर रही है तो ये बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन हो सकता है, क्योंकि ये रिस्की कॉम्बिनेशन है, इसको ज्यादा लोग ट्राई नहीं करेंगे। भाई ये मुकेश कुमार डेथ में बॉलिंग कर रहे हैं, अच्छे बॉलर हैं। साथ में खलील अहमद को रखा है, स्टार्ट में स्विंग करते हैं, साथ में कुलदीप को रखा है, अक्षर को कैप्टनसी दी है जो कि बॉलिंग भी करते हैं बैटिंग भी। अच्छे खासे बॉलर्स रखे हैं, बल्लेबाज भी जो तीनों रिलायबल है उनको रखा है, ऋषभ पंत को भी रखा है। ये कॉम्बिनेशन मुझे अच्छा लगा। इसको अगर आप देखो, ये अगर दिल्ली बॉल फर्स्ट करे तो मस्त एक तरह से बढ़िया हो गया, लेकिन अगर इसी कॉम्बिनेशन में गुजरात बॉलिंग फर्स्ट करे ना, फिर आप सीवीसी अलग कर लेना। मान लो गुजरात बॉलिंग कर रही है तो राशिद कैप्टनसी, वाइस कैप्टनसी मोहित कर लेना, अगर गुजरात बॉलिंग कर रही है तो ये सिचुएशन वाइज चलेगा, कैप्टन वाइज कैप्टन अपने तब डिसाइड करना कौन कितने ओवर कर रहा है, कौन स्टार्ट में बॉलिंग कर रहा है, किसकी पहले बॉलिंग है, उस हिसाब से चल लेना। अब ये कॉम्बिनेशन, भाई ये कॉम्बिनेशन मेरे को सबसे ज्यादा अगर अवॉइड करना है, मैंने आपको नौ कॉम्बिनेशन शेयर करने हैं, ये मेरा नाइन्थ नंबर का कॉम्बिनेशन है, मेरी लास्ट प्रेफरेंस है, बट इसमें मैंने सबसे ज्यादा रिस्क रखा है। देखो कुलदीप की लास्ट मैच तीन विकेट आई थी, अब इस मैच में तीन विकेट आना मुश्किल लग रहा है, लेकिन कुलदीप फॉर्म में है। कैप्टनसी मैंने पृथ्वी शॉ को दे दी, मेरे हिसाब से पृथ्वी शॉ पावर प्ले में मार लेंगे, लेकिन बाद में मुझे लगता है राशिद पे दिक्कत आने वाली है। लेकिन यदि बाई चांस वार्नर या कोई और प्लेयर राशिद को फेस कर जाते हैं और पृथ्वी शॉ बचे रह जाते हैं, पचास रन लगा दें तो काम बन सकता है। कैप्टनसी मैंने पृथ्वी शॉ को दी है। ये मुझे सबसे रिस्की कॉम्बिनेशन लगा, ये थोड़ा सा दिल्ली के फेवर में जरूर है, बट मुझे रिस्की लगा। इसमें मुकेश और खलील भी हैं, मोहित और राशिद है, और कोई गुजरात से बॉलर नहीं रखे क्योंकि पृथ्वी शॉ वार्नर अक्सर सबसे मुझे रन चाहिए, इवन ऋषभ पंत से, ठीक है। अब ये कॉम्बिनेशन रिवर्स कैप्टन, ये मजेदार कॉम्बिनेशन है, रिस्क इसमें भी है बट मजेदार। स्पेंसर जॉनसन और उमेश यादव पावर प्ले में दोनों आएंगे, मुझे इनसे विकेट चाहिए। अब इनसे विकेट चाहिए तो कौन आउट हो सकता है, साथ में पृथ्वी शॉ और वार्नर ओपनिंग पे आते हैं, दोनों टीम में नहीं है, दोनों का मैचअप उमेश के आगे खराब है। मान लो उमेश ने एक ही आउट किया, स्पेंसर ने एक कर दिया साथ में, मेरे वाइस कैप्टन है, स्टार्ट में एक आधा कर दिया और डेथ में भी आएंगे एक दो और कर दिए, तो इनकी अगर दो से तीन विकेट आ जाती है बहुत बढ़िया। लेकिन मुझे उसके बीच में गुजरात करे डोमिनेट बॉलिंग के थ्रू, लेकिन मुझे ऋषभ पंत से अच्छी पारी चाहिए। नोटिस करोगे ना तो ओपनर्स के बाद कौन आने वाले हैं? Jake Fraser McGurk, Shai Hope, Rishabh Pant, Stubbs, Axar. इनसे मुझे रन स्कोरिंग चाहिए। अक्सर अगर ना भी करे कोई दिक्कत नहीं है, आपको बॉलिंग करके दे देते हैं। देन मुझे चेजिंग टाइम पे शुभमन गिल और सुदर्शन से चेस चाहिए। ये प्रॉपर गुजरात के फेवर में है, लेकिन भाई इसमें मैंने रिस्क लिया ऋषभ पंत पे। तो ऋषभ पंत यार कैप्टन तो रिस्की हो जाएंगे क्योंकि हमने बॉलर्स रखे हैं गुजरात के, तो ये एक ट्विस्ट है भाई। ये जो प्लेयर्स है Jake Fraser McGurk, Tristan Stubbs, Shai Hope, 25-25 run मारे, 20-20 रन मारे, ज्यादा नहीं चाहिए, कोई बात नहीं। ड्रीम टीम में ऐसे कॉम्बिनेशन में वो आ सकते हैं। गुजरात के बॉलर से विकेट चाहिए, लेकिन ऋषभ पंत को एक एंड संभालना होगा, जो कि बहुत रिस्की कॉम्बिनेशन है, क्योंकि उनको एंड तक टिकना है ऋषभ पंत को। भले ही वो 50 मारे, स्पेंसर जॉनसन 2-3 विकेट ले जाए, अपना काम बन जाएगा, ठीक है। ये बहुत रिस्की कॉम्बिनेशन है क्योंकि ये होने के लेस चांस हैं, ठीक है, बट लेस चांस ही हमारे ग्रैंड लीग जीतने के भी होते हैं, इसलिए मैंने रिस्क लिया है। अगर मुझसे पूछोगे सबसे दो रिस्की कॉम्बिनेशन आज कौन से मैंने बनाए हैं, तो शॉ प्लस कुलदीप और रिवर्स कैप्टन है, जिसमें पर्टिकुलरली शॉ कुलदीप तो ऐसा भी हो सकता है कि आपका 49 भी ना आए, तो ये चीज आप अगर रिस्क लेके अवॉइड करना चाहते हो तो कर सकते हो, जरूरी नहीं है ऐसा कॉम्बिनेशन यूज करना। मैं पहले बता के चलता हूं आपको, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे एक्सचेंज 22 ऐसी एप्लीकेशन है जहां रिस्क नहीं है। यहाँ अपनी मर्जी के प्लेयर को बाय करो या अपनी मर्जी के प्लेयर को सेल करो, उसकी परफॉर्मेंस के हिसाब से प्रॉफिट निकालो। खेलना है तो ऐसी एप्लीकेशन पे खेलो जहां रोज मुनाफा हो रहा है, रोज प्रॉफिट। मेरे पे यकीन नहीं तो हमारे जाके पिछले रिजल्ट चेक कर लो, पिछली वीडियोस में बाय सेल पिक्स चेक कर लो, यहाँ रोज आप प्रॉफिट कमा सकते हो। आपको लगता है यार कोई प्लेयर अच्छा करेगा उसको बाय करो, कोई लगता है खराब करेगा उसको सेल करो। मैं एक काम करता हूँ, पहले अपने पिक शेयर कर देता हूँ आपसे। दोस्तों जब आप एक्सचेंज 22 डाउनलोड कर लेंगे आपको हंड्रेड रुपीज मिलेगा केवाईसी करते ही। बहुत लोग ये गलती करते हैं, ऐप पे खेलने लग जाते हैं लेकिन केवाईसी नहीं करते। सबसे पहले केवाईसी करो क्योंकि आपको फ्री का हंड्रेड रियल कैश मिल रहा है और वो हंड्रेड रियल कैश को आप यूज करो अपने हिसाब से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आज के बाई सेल के ऑप्शंस देखते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको ऋषभ पंत और वार्नर दोनों 43 में बाय मिल रहे हैं, मैं अवॉइड करूंगा। रिस्क लेना है तो सेल पे रह सकते हो, बट मैं अवॉइड करने वाला हूं वार्नर को भी। वैसे वार्नर को सेल किया जा सकता है बट रिस्क रहेगा थोड़ा। सिमिलर पृथ्वी शॉ सेलेबल है 30 में, बट वही बात है रिस्क रहेगा, बट ट्राई करना है कर सकते हो पावर प्ले में, लेकिन रन लगा सकते हैं। उसके बाद मुझे लगता है राशिद थोड़ा तंग कर सकते हैं। स्टब्स है नॉट बैड ऑप्शन, बट मैं ट्राई नहीं करूंगा। जेक फ्रेजर को आप सेल कर सकते हो। अक्सर को अवॉइड करूंगा, कुलदीप को अवॉइड करूंगा, ईशांत को अवॉइड करूंगा, खलील को अवॉइड करूंगा। मुकेश अगर पहले दिल्ली बॉल फर्स्ट है तो बाय कर सकते हो, अगर दिल्ली पहले बॉलिंग करे तो बाय कर सकते हो। शुभमन गिल बाय के ऑप्शन है, साई सुदर्शन बाय के ऑप्शन है, ये दोनों अच्छे बाय के ऑप्शन है, आप ट्राई कर सकते हो। विजय शंकर को अगर देखो यार गुजरात की टीम में आपको ये दिखते हैं 1 से 2 डाउन आते हुए, तो आप ट्राई कर लो, अदरवाइज मत करना क्योंकि 23 में बैड ऑप्शन नहीं है, बट डिपेंड करेगा बल्लेबाजी क्रम में क्या चीज यहाँ पे इनका नाम कहाँ दिखाता है, क्या बल्लेबाजी क्रम है, और ये आपको टॉस के बाद पता लग जाएगा और आप बाय सेल भी टॉस के बाद कर सकते हो।
अभिनव मनोहर भी खराब ऑप्शन नहीं है, तेवतिया थोड़ा नीचे आते हैं। अच्छा शाहरुख खान, अगर गुजरात की बैट फर्स्ट हो तो शाहरुख खान मेरे मेन बाय होंगे। उस दिन आपको याद होगा हमने अमुल अब्दुल समद को किया था, अब्दुल समद ने मुश्किल से आठ नौ गेंद खेली थी और हमें डबल प्रॉफिट दे गए थे ऑलमोस्ट। वैसे ही काम शाहरुख खान भी कर सकते हैं, हार्ड हिटिंग के लिए जाने जाते हैं, कैचिंग पोजीशंस में भी रहते हैं। यदि गुजरात बैट फर्स्ट करे तो शाहरुख खान के चुपचाप आके शेयर ले लेना, अच्छे ऑप्शन है काफी ज्यादा। राशिद खान को प्राइस थोड़ा ज्यादा मैं ले नहीं रहा। मोहित शर्मा अगर गुजरात की बॉल फर्स्ट है तो बाय कर सकते हो क्योंकि डेथ बॉलर है। नूर अहमद को भी उस केस में बाय कर सकते हो। उमेश यादव पर थोड़ा रिस्क रहेगा यार, ये वाले मैच में सेल करने का सोच सकते हो। पता दिक्कत क्या है, सामने वार्नर और पृथ्वी शॉ दोनों ही उमेश पे आउट हुए हैं पास पे, प्लस ये ग्राउंड पे स्टार्ट में स्विंग रहता है। फिर भी अगर मैं ये सोचूं ना यार, मैंने मान लो उमेश को सेल किया, इनको एक विकेट मिलती है तो मुझे एक ही रुपए का लॉस है सिर्फ, क्योंकि बीस पॉइंट है विकेट के। लेकिन अगर इनको विकेट जीरो मिले तो मुझे उन्नीस का फायदा है, ये सोच से मैं उमेश को थोड़ा सेल कर सकता हूँ। स्पेंसर जॉनसन बाय के अच्छे ऑप्शन है। एनरिक नोटे या जाय में अगर जाय खेलते हैं तो मैं बाय करूंगा, अदरवाइज मैं किसी को नहीं ध्यान रखूंगा। आप मल्टी बैगर में थोड़ा डिफरेंट प्लेयर्स के लिए जाओ जिन पे रिटर्न ज्यादा हो। मैं हमेशा आपको सजेस्ट करता हूँ आप कोई ऐसा प्लेयर पिक करो जिस पे रिटर्न ज्यादा आपको देखने को मिले, जिससे अक्सर को मल्टी बैगर कर सकते हो। ऐसे ही दो तीन ऑप्शन और हैं। साई सुदर्शन अच्छे ऑप्शन है अगर रेट ठीक रहे। ये मैं ना ज्यादा मल्टी बैगर पे बात करना नहीं चाहता क्योंकि जितना उसको कोई प्लेयर लेता रहेगा रिटर्न कम होता जाएगा। तो अंडर रेटेड प्लेयर्स को मल्टी बैगर में पिक करो, वही आपको बेस्ट रिटर्न देके जाएंगे। चलिए अब हम अपनी बाकी की टीम्स देख लेते हैं। अब दोस्तों आप देख रहे हो स्पिनर्स टू विनर, दोनों ही टीम के जो स्पिन बॉलिंग ऑलराउंडर्स है अक्सर और राशिद, उनको बैक किया है। बॉलर्स भी ठीक ठाक रखे हैं, ज्यादा नहीं रखे किसी टीम के, दोनों टीम का मिक्स्ड है। Overall Warner, Shaw, Gill, Sudharsan openers आगे, दोनों विकेट कीपर वेड और पंत आगे। बेसिक कॉम्बिनेशन है जिसमें स्पिनर्स को बैक कर दिया, यानी कि भाई स्पिनर्स टू विनर्स बना दिया राशिद और अक्सर को। इस ग्राउंड पे पेसर्स का ज्यादा काम बनता है, लेकिन राशिद और अक्सर ऐसे प्लेयर है जो बैट से भी कंट्रीब्यूट करते हैं, डिसेंट पॉइंट देते हैं, इसीलिए मैंने उन दोनों को रखा है। नाउ ये वाला इंटरेस्टिंग कॉम्बिनेशन है, ये बहुत इंटरेस्टिंग कॉम्बिनेशन है क्योंकि ऐसा कॉम्बिनेशन ना के बराबर लोग लाएंगे। देखो जितना रिस्की कॉम्बिनेशन होता है ना उतना ही फिर आप समझो मुश्किल भी होता है आपका उस कॉन्टेस्ट में रैंक संभालना। तो वो जो रिस्क होती है उसको समझा करो। अब वाइस कैप्टन खलील को किया है तो लॉजिक लिया है साथ में, ठीक है। लोग क्या करते हैं, वाइस कैप्टन खलील को कर देंगे लेकिन लॉजिक साथ में नहीं लगाएंगे। अब इनको वाइस कैप्टन किया है तो ये पावर प्ले में बॉलिंग करते हैं, पावर प्ले में आपको ये दो तीन ओवर करते दिख रहे हैं। पिछले मैच में फर्स्ट थर्ड फिफ्थ ओवर था, तो अगर मैंने इनको वीसी किया, मुझे इनसे विकेटें तो चाहिए ना, तो सामने के जो बॉलर्स हैं, सामने के जो बैटर हैं खलील के आगे, इनफैक्ट शुभमन गिल, साई सुदर्शन, उनको ड्रॉप कर दिया। जहां दोनों मेन बैटर ड्रॉप कर दिया जिनका सबने सिलेक्शन किया होगा, शुभमन गिल और साई सुदर्शन, डिफरेंशियल भी आ गए मेरी टीम में। वन डाउन पे हो सकता है विजय शंकर, मैथ्यू वेड में से कोई आए, यही आपको मिडिल ऑर्डर संभालते दिख जाए। तो मिडिल ऑर्डर संभालने के लिए इन दोनों को रखा है। देन दोस्तों अगर आपको इस केस में कुलदीप को रखना है तो रख लो, नहीं रखना तो छोड़ भी सकते हो। मुकेश डेथ में आते हैं, ठीक है। इन दोनों के थ्रू मुझे रन चाहिए, बाकी गुजरात की टीम से मुझे ज्यादा रन नहीं चाहिए। चेस करते समय दिल्ली आसानी से चेस कर ले, दिल्ली के टॉप फोर मैंने रखे हैं। मैंने राशिद को ही रखा है, मुझे दिल्ली की सिर्फ एक दो विकेटें ही चाहिए, तभी ये टॉप फोर चेस करके देंगे, ज्यादा मुझे विकेटें चाहिए ही नहीं।
ये कॉम्बिनेशन भी थोड़ा दिल्ली फेवर था। प्लीज एक चीज नोट कर लेना, इस केस में मुझे वेड से ज्यादा रन चाहिए, उनको इनिंग संभालनी है जैसे पिछले केस में ऋषभ पंत ने संभाली थी। अब नोट एक चीज और कर लेना, अगर ये खेलते ही नहीं मैथ्यू वेड तो रिस्की कॉम्बिनेशन हो जाएगा। फिर रिद्धिमान साहा को कैप्टन वाला कॉम्बिनेशन करना है नहीं, अपने हिसाब से आप देख के चलोगे, क्योंकि वो ओपनिंग पे है। खलील के सामने करोगे क्या, फिर नहीं करोगे ना, मे बी किसी और कॉम्बिनेशन में कर लो जहां खलील वीसी है, फिर आप रिद्धिमान साहा को कैप्टन नहीं करोगे। ये सिचुएशन पे देख के आपने चलना है। अब आप यहाँ देखो क्लासिक लेफ्ट हैंडर्स, देखो एक टीम में ना कैप्टन भी करना आज साई सुदर्शन को, ये बंदा बढ़िया खेल रहा है, एक टीम में कैप्टन कर लो, चाहे इसी में ही कैप्टन इनको करके वाइस कैप्टन वार्नर कर दो, कोई बात नहीं। दोनों जो लेफ्ट हैंडर्स है उनको हमने बैक किया है, उनसे बड़ी इनिंग्स मांगी है। बॉलर्स में हमने नॉर्मल प्लेयर ही रखे, ऐसा नहीं है कि बॉलर्स रखे हो, एक हाई स्कोरिंग कॉन्टेस्ट के हिसाब से ये बनाया है, क्योंकि गुजरात में ना ऐसा है, अहमदाबाद में यहाँ थोड़ा सा भी लाइन लाइन से भटकते हो तो रन पड़ते हैं, तो इसमें अच्छे खासे बैटर रखे हैं। दोनों विकेट कीपर है, पांच बैटर है, हाई स्कोरिंग के हिसाब से कॉन्टेस्ट बनाया है। अक्षर और राशिद आपको बैट भी देते हैं, मोहित शर्मा मुकेश कुमार आपके वो बॉलर हैं जो डेथ में आपको दिखते हैं। तो सारे कॉम्बिनेशन मैंने आपसे शेयर कर दिए, उम्मीद करता हूं आपको सीखने को मिला, क्योंकि यहाँ मैं टीम कॉपी करवाने नहीं आता, मैं एकदम आता हूं आपको सिखाने, जो सीख के काफी लोग बढ़िया बढ़िया विनिंग कर रहे हैं। उम्मीद करूंगा आज के मैच में भी कुछ वैसा हो। ये मैच थोड़ा रिस्की है बट मजेदार भी है, क्योंकि रिस्क है तो इश्क है दोस्तों। अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े हैं, पांच लाख पच्चीस हजार लोग जुड़ चुके हैं, मैं आप ही का वेट करो, जल्दी से आ जाइए। टेलीग्राम लिंक मिलेगा वीडियो डिस्क्रिप्शन में, टॉप के कमेंट में। यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब पे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें एंड ऑल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दे। अगली वीडियो में मिलने आऊंगा, तब तक के लिए ध्यान रखिए।